ग्लोव है एक ऐसे चीज है जो आपकी वीडियो को नेक्स लेवल तक ले जाएगा अगर हम अपनी फोटेज में हलका सा भी ग्लोव एड़ कर देते हैं तो इसे और भी ज्यादा सिनेमेटिक बना देता है लेकिन अगर हमें और भी ज्यादा रियलिस्टिक बनाना है तो इसे अहीं यूज़ करना है जितना कि चाय में शुगर आप टाइम बेस्ट ना करते हुए वीडियो के शुरुआत करते हैं सो लेट्स को टू दी प्रिमेट प्रों सबसे पहले आपको फोटेज ने इपोर्ट करना है अपने टाइम लाइन पे जैस आप देख पा रहे है मैंने आप पे अलड़ी फोटेज इपोर्ट कर लिया है सिक्वेंस क्रेटेड है यहाँ पर अब हम इस फोटेज को गलो इफेक्ट देने वाले हैं तो इसमें सबसे पहला स्टेप आपको यह करना है किस लेयर का आपको डूप्लिकेट करना है सिंप्ली आपको आल्ट प्रेस करके रखना है अपने की वोड़ पे क्लिक के साथ इस लेयर को ऊपर की तरफ ड्रेग करेंगे कुछ इस तरह से मैं कर रहा हूं तो आपका लेयर डूप्लिकेट हो जाएगा उसके बाद आपको इफेक्ट पे आना है इफेक्ट पैनल पे और यहाँ पर आपको क्लिक करना है और स दिख रहा होगा threshold threshold के option को आपको कुछ भी नहीं करना है इसे 100% ही रहने दिना है उसके बाद आपको नीचे यहाँ पे cutoff दिख रहा होगा इसे आपको अपनी वीडियो के recording एडजस्ट करना है मैं आपको कुछ बाते हैं जो बता देता हूं अभी जो मैं आपको situations बताने वा परसेंट और cutoff 22% रखने के बाद आप देखेंगे तो preview पैनल में आपको उसका जो effect है वो शो होने लगेगा उतना ज्यादा आपको effect अभी पता नीचे लेगा इसके बाद हमें एक और effect इस पर apply करना है जिसके लिए आपको दुबारा से effects पैनल पर जाना है यहाँ पर आप आपको यहाँ पर दिख रहा होगा blurriness यहाँ पर जो strength है blurriness का इसे भी आपको अपनी वीडियो के according ही adjust करना होगा कि आपकी वीडियो पर कितना अच्छा लग रहा है यहाँ जो मैं use कर रहा हूं वह blurriness है 37% का 37 to 32 की बीच मैं रखूंगा इसको जो भी इसमें better लगेगा इसके बाद आप blurriness के नीचे आप देख रहे होंगे एक और option है repeat edge pixels का इस पर वैसे तो इस पर टिक रहता है अगर यहाँ पर टिक ना हो तो इससे आप टिक कर दें ताकि आपकी जो blurriness है यह आपके screen से बाहर ना जाए और काफी अच्छा इसमें आपको लोगते cinematic field है आप देख रहे होंगे कि जो भी आपने effects apply किये हैं इसका आपको preview panel में result show होने लग जाएगा and at last मैं आपको बता दूँ अब यह जो हमने settings है आप ही की है यह सारे apply कर सकते हो जो अपनी footage आप यूज़ करने वाले हैं उस पर ensure करना कि हर footage पर टिक बल नहीं होगा यह एक hit and trial method है आ अगर इस वीडियो में कोई भी problem आ रही है तो comment करें मुझे जरूर बताएं कि आपको क्या problem आई क्या आपको अच्छा लगा इस वीडियो को share करें आप में दोस्तों के साथ सब्सक्राइब करना आपको थैंक यू सो मचिंग इस वीडियो थैंक यू